नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
jac board मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट का इंतजार खत्म। jac board दसवीं और बारहवीं की परीक्षा दिए छात्रों के लिए इंतजार की घड़ी खत्म होने वाली है। बता दें, विश्वसनीय सूत्रों की माने तो मैट्रिक और इंटर साइंस का रिजल्ट 23 मई यानी कल जारी होगा, जबकि इंटर कॉमर्स और आर्ट्स का रिजल्ट बाद में एक साथ जारी किया जाएगा। रिजल्ट जैक की आधिकारिक वेबसाइट पर ही जारी किया जाएगा। बता दें, Jharkhand में दसवीं और बारहवीं साइंस बोर्ड की परीक्षा देने वाले छात्र आयोग की आधिकारिक वेबसाइट jac result dot com और jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर देख सकेंगे। इसके लिए वेबसाइट पर जाकर जैक एग्जाम 2023 रिजल्ट के विकल्प पर करना होगा। इसके बाद अपना उन्हें रोल नंबर और रोल कोड दर्ज करने को कहा जाएगा। उक्त दोनों जानकारी दर्ज करने के बाद अपना रिजल्ट स्क्रीन पर दिखाई पड़ जाएगा। बता दें, मार्कशीट को आप भविष्य के लिए डाउनलोड कर प्रिंट कर निकाल सकते हैं। अगर किसी वजह से आयोग का वेबसाइट क्रैश हो जाता है तो वे एसएमएस के जरिए भी रिजल्ट देख सकते हैं। Jharkhand के छह जिलों में थोड़ी देरी में होगी वर्षा। भीषण गर्मी झेल रहे Jharkhand के कई जिलों में थोड़ी देर में वर्षा होने वाली है। राजधानी Ranchi समेत कम से कम छह जिलों में वर्षा का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया। मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक वर्षा के साथ वज्रपात होने की भी आशंका है, इसलिए इन छह जिलों के लोगों को बेहद सतर्क और सावधान रहना होगा। बता दें, Ranchi के एयरपोर्ट के पास स्थित मौसम केंद्र ने तत्कालीन मौसम चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि Ranchi, गुमला, लोहरदगा, खूंटी, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम जिले में कुछ घंटों में वर्षा होगी। वज्रपात की भी आशंका जताई है। वर्षा और वज्रपात के अलावा 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी। खराब मौसम के दौरान लोगों को सावधानी बरतने की सलाह भी दी गई है। मौसम केंद्र Ranchi ने हर बार की तरह इस बार भी कहा है कि जब मौसम खराब हो जाए तो घर से बाहर न निकले। Jharkhand में शिक्षक भर्ती में होगी देरी। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में पच्चीस हजार नौ सौ छियानवे सहायक आचार्यों की नियुक्ति में अभी समय लग सकता है। अभी तक नियमावली में संशोधन नहीं हुआ है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से नियमावली में संशोधन होने के बाद इसे मंजूरी के लिए कार्मिक विभाग और वित्त विभाग को भेजा जाएगा। बता दें, Jharkhand में पचास हजार सहायक आचार्यों की नियुक्ति होनी है। नियुक्ति Jharkhand में पचास हजार सहायक आचार्यों की होनी है। ये प्रारंभिक स्कूलों में बहाल होंगे। विभागों की सहमति मिलने के बाद इस पर कैबिनेट की मंजूरी भी ली जाएगी, जिसके बाद शिक्षा विभाग कार्मिक विभाग को पच्चीस हजार नौ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति करने की अनुशंसा भेजेगा और फिर कार्मिक विभाग इस अनुशंसा की अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजेगा। Jharkhand में मिनी पाकिस्तान पर बवाल। विवादित बयानों के लिए मशहूर Jharkhand कांग्रेस के विधायक इरफान अंसारी की ताज़ा टिप्पणी से बवाल खड़ा हो गया है। बता दें, इरफान अंसारी ने इस बार विधानसभा क्षेत्र महगामा को मिनी पाकिस्तान कह दिया है। उनके बयान पर बवाल हो गया है। इरफान अंसारी ने कहा है कि यदि बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे को हराना है तो गोड्डा लोकसभा क्षेत्र से किसी मुस्लिम प्रत्याशी को उतारना पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि जैसे कि महगामा को मिनी पाकिस्तान कहा जाता है, मतदाताओं के नज़रिए से मधुपुर, जरमुंडी और गोड्डा में भी मुस्लिम आबादी है। इरफान अंसारी के इस बयान पर उन्हें आड़े हाथों लेते हुए पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यह बयान उनकी वैचारिकी दर्शाता है। वहीं बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि कांग्रेस और झामुमो का क्या एजेंडा है, यह इरफान अंसारी के बयान में दिखता है। हालाँकि बवाल बढ़ता देख इरफान अंसारी ने यू टर्न ले लिया है। उन्होंने कहा है कि उन्होंने बीजेपी का बयान दोहराया है। Jharkhand के जामताड़ा में अढ़ाई लाख रुपए किलो आम। आलू प्याज के भाव बिकने वाले काजू ही नहीं बल्कि दुनिया के सबसे महंगे मियाजाकी आम के लिए भी Jharkhand का जामताड़ा जिला जाना जाएगा। बता दें, नाला विधानसभा के अरिदम चक्रवर्ती ने अपने बगीचे में विदेशी प्रजाति के कई आम हैं। अरिदम चक्रवर्ती ने अपने बगीचे में जापानी आम मियाजाकी, थाईलैंड का बेरी मैंगो एवं किंग ऑफ चाकापाता, अमेरिकी प्रजाति का अमियाका रेड किंग, इंडोनेशिया का हारून मनीष सहित आमों की कई प्रजातियां के पेड़ लगाए हैं। इनमें से जापानी मियाजाकी आमों के अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत अढ़ाई लाख रुपए किलो से लेकर दो लाख सत्तर रुपये प्रति किलो है। इस बार मियाजाकी आम की पैदावार भी अच्छी हुई है, जिसे देख किसान अरिदम का चेहरा खिला हुआ है। दिनेश गोप को कोर्ट में किया पेश, आठ दिन की मिली रिमांड। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को कोर्ट में पेश किया गया। रविवार को गिरफ्तार कर उसे Ranchi लाया गया था। कोर्ट ने दिनेश गोप को आठ दिनों के लिए एनआईए की रिमांड में भेजा है। बता दें, पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को कई सुरक्षा के बीच कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट की समय अवधि खत्म होने के बाद दिनेश गोप को पेश किया गया। कोर्ट के समय में उसे इसलिए पेश नहीं किया गया क्योंकि सुरक्षा के दृष्टिकोण से भीड़ भाड़ वाले इलाकों में उसे पेश करना मुश्किल हो रहा था। बता दें, एनआईए की कोर्ट में दिनेश गोप को पेश किया गया। इससे पहले उसका मेडिकल भी कराया गया था। बता दें कि पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को Jharkhand पुलिस और एनआईए ने साझा कार्रवाई करते हुए नेपाल से पकड़ा है। रविवार को दिनेश गोप को पकड़ने के बाद नेपाल से Ranchi लाया गया था। आज उसे एनआईए की कोर्ट में पेश किया गया। पेशी के दौरान सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था की गई थी। निकाय चुनाव नहीं कराने पर भाजपा ने साधा निशाना। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने राज्य में नगर निकाय चुनाव नहीं होने को लेकर हेमंत सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा है कि इसमें सरकार की साजिश है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी की Ranchi जिला महानगर की पांचवी कार्य समिति बैठक हुई। इस बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि राज्य की सरकार एक साजिश के तहत राज्य में नगर निकाय चुनाव नहीं करा रही है। उन्होंने कहा है कि सरकार की इच्छा शहरी जनता को उन सुविधाओं से वंचित करना है जिनकी वह हकदार हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि आज संपूर्ण Ranchi में पानी और बिजली को लेकर त्राहिमाम मचा हुआ है। सरकार चुप है। हेमंत सोरेन की सरकार निगम चुनाव कराना ही नहीं चाहती। दीपक प्रकाश ने बिजली पानी की समस्या दूर करने और निकाय चुनाव जल्द कराने को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं से सड़क पर उतरने का आह्वान भी किया है।
राष्ट्रपति के आगमन पर सुरक्षा व्यवस्था सख्त, दो किलोमीटर तक रेड जोन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन को लेकर Jharkhand में जोर शोर से तैयारी हो रही है। राजधानी Ranchi में सुरक्षा को लेकर कड़े इंतजाम किए गए। कार्यक्रम स्थल के दो किलोमीटर की परिधि को अस्थायी रेड जोन घोषित किया गया है। यह आदेश डीसी राहुल कुमार सिन्हा वरीय पुलिस अधीक्षक ने जारी किया है। बता दें, राजभवन, नवनिर्मित उच्च न्यायालय और आईआईटी नामकुम में आयोजित कार्यक्रम के दौरान यह आदेश लागू रहेगा। रेड जोन में भी कोई भी व्यक्ति सक्षम पदाधिकारी की अनुमति के बिना ड्रोन का प्रचालन भी नहीं कर सकेगा। वहीं राष्ट्रपति के सुरक्षा व्यवस्था को लेकर रविवार की रात एसएसपी ने पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने अधिकारियों को कार्यक्रम के दौरान आने जाने के रूट में कहीं भी गाड़ी या ठेला लगाने नहीं देने का निर्देश दिया। इसके अलावा होटल की चेकिंग और कार्यक्रम स्थल के आसपास के इलाके में रहने वाले नए लोगों का सत्यापन करने का टास्क दिया है। जगरनाथ महतो की पत्नी को झामुमो डुमरी विधानसभा से लड़ा सकता है चुनाव। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद डुमरी विधानसभा सीट पिछले डेढ़ माह से रिक्त है। अगले विधानसभा चुनाव को लेकर सभी लगभग डेढ़ वर्ष का कार्यकाल बचा हुआ है। ऐसे में इस सीट पर उपचुनाव होना तय है। बता दें, स्वर्गीय जगन्नाथ महतो के परिवार में पत्नी बेबी देवी समेत एक बेटा अखिलेश महतो उर्फ राजू महतो के अलावा चार पुत्रियां हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार झामुमो स्वर्गीय जगन्नाथ महतो की पत्नी को चुनाव लड़ा सकता है। इसे लेकर पार्टी के अंदर खाने में सहमति भी बन गई है। पिछले दिनों स्वर्गीय महतो की पत्नी व बेटे ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी मुलाकात की थी। राजनीति में युवा होने की वजह से फिलहाल जगन्नाथ महतो के बेटे को कैबिनेट से दूर रखने की बात कही जा रही है, जिससे पार्टी के वरीय नेताओं की ओर से विरोध नहीं हो पाया है। सरायकेला में ट्रक व हाईवा के बीच टक्कर। सरायकेला कांड्रा व कांड्रा सरायकेला मार्ग पर आए दिन सड़क हादसे में लोगों की मौत हो रही है। ऐसा ही एक दर्दनाक हादसा सोमवार तड़के कांड्रा चौका मार्ग पर हुआ, जिसमें ट्रक व हाईवा के परचक्के उड़ गए। बता दें, इस हादसे में हाईवा चालक इचाकगढ़ थाना क्षेत्र के काठगोड्डा निवासी रामदास कर्मकर व ट्रक चालक निमडी थाना क्षेत्र के रघुनाथपुर निवासी विजय महतो की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। दोनों शव हाईवा व ट्रक में फंस गए थे। करीब दो घंटे के मेहनत के बाद पुलिस ने शव को क्रेन की मदद से बाहर निकाला। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। प्रीपेड स्मार्ट मीटर नहीं करा रहे रिचार्ज तो कट जाएगा कनेक्शन। वैसे कंज्यूमर जिनके घर पर लगा स्मार्ट मीटर प्रीपेड हो चुका है और वे अब तक उसे रिचार्ज नहीं करा रहे हैं, उन कंज्यूमर्स का बिजली कनेक्शन कटेगा। जेबीवीएनएल इसकी तैयारी में जुट गया है। बता दें, जेबीवीएनएल से मिली जानकारी के अनुसार अब तक सैंतीस सौ स्मार्ट मीटर को प्रीपेड किया जा चुका है और इन सभी का सिक्योरिटी मनी भी एडजस्ट करके बैलेंस माइनस किया जा चुका है। इसके बाद भी अब तक ऐसे कंज्यूमर अपने प्रीपेड मीटर को रिचार्ज नहीं करा रहे हैं। इन्हें बार बार जेबीवीएनएल आईटी सेल के द्वारा टेक्स्ट मैसेज, ऑनलाइन मैसेज भी दिया जा रहा है, मगर कंज्यूमर इसे इग्नोर कर रहे हैं। इसलिए अब जेबीवीएनएल कनेक्शन लेते हुए इनका बिजली कनेक्शन काटने की तैयारी में जुट गया है। ऑटोमेटिक बिजली कटने वाला कमांड अभी तक चालू नहीं किया गया था, जिसे अब चालू किया जा रहा है। इसके चालू होते ही खुद बिजली कट जाएगी। अभी उपभोक्ताओं को मैसेज कर रिचार्ज कराने का आग्रह निगम द्वारा बार बार भेजा जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.